हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे khaman. आप देख सकते हो कितने सॉफ्ट बनाए हमारे ये khaman. आज आप सूरत के फेमस vatidar khaman बनाएंगे। तो चलिए आज बनाते हैं सूरत का फेमस vati dal khaman. और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो ये vati dal khaman बनाने के लिए हम लेंगे डेढ़ कप जितनी चना दाल। ये ढोकला सिर्फ चना दाल से ही बनेगा, तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप जितनी चना दाल ली हुई है। ये 300 ग्राम जितनी चना दाल है। इस चना दाल को हम अच्छी तरह से धो लेंगे, फिर इसे हम 4 से 5 घंटे के लिए भिगो देंगे। अब देख सकते हो ये चना दाल अच्छी तरह से फूल चुकी है। अगर आपकी चना दाल इसे टूट जाती है तो आपकी चना दाल अच्छी तरह से भीग चुकी है। आप इसे मिनिमम 5 घंटे के लिए भिगोएगा तो अच्छी तरह से ये भीग चुकी है। तो अब इसमें जो पानी है वो हम निकाल देंगे और आधी चना दाल हम मिक्सर के ग्राइंडर जार में ले लेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे दही। तो मैंने यहाँ पौना कप जितना दही लेंगे। दही आप घर का बना हुआ या रेडीमेड कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने पौना कप जितना दही लिया है, उसमें से आधा हम इसमें डाल देंगे और आधा दूसरे बैच के लिए रख देंगे। और साथ में हम लेंगे थोड़ा सा नमक और 2 पिंच जितनी हल्दी और इसे हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। वो आप देख सकते हो ये, ये थोड़ा सा पीस चुका है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। आप पानी यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा, हमें इसे गाढ़ा बैटर बनाना है इसलिए। तो अब हमारा एकदम गाढ़ा बैटर बनके तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। और दूसरा बैच मैंने ले लिया है, उसमें दही डाल दी है, साथ में थोड़ा सा नमक और हल्दी भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। ज़रूर हो तो आप पानी डालिएगा। तो आप देख सकते हो ये बैटर हमारा अब बन चुका है। इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे 5 से 6 घंटे के लिए। अगर ये आप विंटर में बना रहे हो तो आप इसे 10 से 12 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। और जब हमें khaman बनाना हो तब हम स्टीमर में पानी रख देंगे और इसे मीडियम आंच पे बॉईल करेंगे और हम देख लेंगे हमारा जो बैटर है वो। आप देख सकते हो इसमें कितना खमीर उठा है। अब हम इसमें एक बड़ी चम्मच इतना अदरक और मिर्ची की पेस्ट डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। साथ में 2 छोटी चम्मच जितनी शुगर डालेंगे। अगर आपको मीठा नहीं पसंद हो तो आप यहाँ पे चीनी अवॉइड भी कर सकते हो, स्किप भी कर सकते हो। और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे।
इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसे थोड़ी देर साइड में रख देंगे। अब जिसमें भी ढोकला बनाना चाहते हो उसको हम अच्छी तरह से तेल से ग्रीस कर लेंगे। मैंने यहाँ पे सेवन इंच का केक टिन लिया है, इसे हम साइड में रखेंगे। और जो हमने बैटर बनाया है उसमें से आधा बैटर एक पतीले में निकाल लेंगे और आधा बैटर हम दूसरे बैच में बनाएंगे। आधी चम्मच जितना बेकिंग सोडा लिया है, जो खाने का सोडा आता है वही लिया है। और साथ में हम इसमें एक बड़ी चम्मच जितना ऑयल यानी कि खाने का तेल डाल देंगे। यहाँ पे कोई भी ऑयल चलेगा। साथ में डेढ़ बड़ी चम्मच जितना गर्म पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इस तरह से सोडा हमारा अच्छी तरह से पानी में घुल जाएगा, वरना हमारा जो khaman है उसमें थोड़े-थोड़े से लाल दाने दिखेंगे, क्योंकि जो सोडा अच्छी तरह से ना मिले बैटर में तो वहाँ पे लाल लाल हो जाता है बैटर हमारा। और साथ में जो हमने बैटर रखा था आधा बैटर वो ले लेंगे और इसमें हमने जो ये मिश्रण बना के रखा है पानी और तेल और सोडा का, उसमें से आधा इस बैटर में डालेंगे और आधा दूसरे बैटर के लिए रख देंगे हम और इसे बैटर में अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप देख सकते हो अच्छी तरह से मिला लेंगे हम इसे। और फिर हम तुरंत ही इसे हमने जो तेल लगा के ग्रीस की हुई टीन है उसमें डाल देंगे और इसे हम तुरंत ही स्टीमर में पकने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे और गैस की आंच फुल कर देंगे और फुल फ्लेम पे इसे 20 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट के बाद हम इसमें चेक कर लेंगे। khaman पक के रेडी हो चुका है। अब हम इसे बाहर ले लेंगे और इसे अच्छी तरह से 15 से 20 मिनट तक इसे ठंडा कर लेंगे। फिर बाद में ही हम इसे पीसीस में कट करेंगे। जब तक ये ठंडा ना हो तब तक आप इसके पीसीस मत कट कीजिएगा, वरना ये बिखर जाएगा। और इसे डीमोल्ड कर दीजिएगा इस तरह से। आप देख सकते हो हमारे khaman बहुत बढ़िया बने हैं। आप देख सकते हो उसकी जाली भी और स्पॉन्जीनेस। अब इसका हम तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन बड़ी चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखा हुआ है। अब हम इसमें दो छोटी चम्मच जितनी राई डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च और करी पत्ता डाल देंगे।
और इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें हम दो बड़ी चम्मच जितना पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इस तड़के को हम दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और जब हमारा तड़का जो हमने बनाया है वो ठंडा हो जाए तभी आप इसे khaman के ऊपर डालिएगा। इसे गरम-गरम मत यूज़ कीजिएगा। और अच्छी तरह से इस khaman को हम मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही स्पॉन्जी बनते हैं, तो आप इस तरह से घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आप एंजॉय कीजिए ये सूरत का फेमस vati dal khaman. हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.